Mai nastik kyu hu इस बुक में आपको Bhagat Singh की बहुत सारी राइटिंग्स के बारे में जानने को मिलेगा। तो आज हम लोग इस बुक की समरी को जानेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। Bhagat Singh का जन्म 28 सितंबर 1907 को पंजाब के लायलपुर ज़िले में हुआ था। इनके पिता का नाम सरदार किशन सिंह और माता का नाम विद्यावती कौर था। ये एक किसान परिवार में जन्मे थे। अमृतसर में थर्टीन अप्रैल को हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड से Bhagat Singh बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए और यहीं से उन्होंने अपनी आज़ादी की जंग की शुरुआत की। अब है घर को अलविदा। जलियांवाला बाग हत्याकांड से प्रभावित होने के बाद Bhagat Singh ने कॉलेज और घर को छोड़ने का फैसला कर लिया और अपने पिताजी का नाम एक लेटर लिखा और घर को अलविदा कर दिया और अपना पहला काम कानपुर आकर शुरू कर दिया। यहाँ वे शिव वर्मा और बी के दत्त जैसे बड़े क्रांतिकारियों से मिले। उनका कानपुर पहुंचना क्रांति के रास्ते पर बहुत बड़ा कदम बना। अब है अछूत समस्या। ये लेख Bhagat Singh ने 1923 में लिखा था। इस लेख में Bhagat Singh ने मजदूर वर्ग की शक्ति को बताया। उन्होंने लिखा, हर इंसान समान है, ना तो कोई जन्म से बड़ा है और ना ही कोई काम से छोटा है। Bhagat Singh ने मजदूर वर्ग और किसान वर्ग को भारत की असली ताकत बताया और उन्हें क्रांति में आगे आने को प्रेरित भी किया। Bhagat Singh किसी भी तरह से छुआछूत पर विश्वास नहीं रखते थे। उन्होंने सबसे ज़्यादा यूथ जनरेशन पर फोकस किया और उन्हें आगे आने को फोर्स किया। उनके हिसाब से युवा ही सबसे ज़्यादा मददगार साबित हो सकते थे क्रांति लाने में। अब है नौजवान भारत सभा लाहौर का घोषणा पत्र। Bhagat Singh और भगवती चरण वोहरा ने स्टूडेंट्स को भी एक करके आगे लाने की कोशिश की और इसी लेख में Bhagat Singh ने धर्म को, धार्मिक अंधविश्वास को हमारी प्रगति का बाधक बताया और सबसे धर्म को छोड़कर आज़ाद भारत के लिए लड़ने के लिए सबको आगे आने को कहा। अब है धर्म और हमारा स्वतंत्रता संग्राम। धर्म हर तरीके से भारत की आज़ादी के लिए एक रोड़ा ही बनता आया है। इस लेख में Bhagat Singh ने धर्म की समस्या पर प्रकाश डाला। इस लेख में उन्होंने धर्म के विरोध करने की बात की। जो धर्म छुआछूत को मानता है उस धर्म का विरोध करने के लिए कहा गया। Bhagat Singh ने धर्म को दिमागी गुलामी का नाम दिया और साथ ही छुआछूत जैसे शब्दों को जड़ से ख़त्म करने के लिए कहा। Bhagat Singh कहते हैं, छुआछूत जैसे शब्दों को जड़ से निकालना होगा। हमारी आज़ादी का अर्थ केवल अंग्रेजी चंगुल से छुटकारा पाना नहीं, बल्कि पूर्ण स्वतंत्रता का नाम है। जब लोग परस्पर घुल मिल कर रहेंगे और दिमागी गुलामी से भी आज़ाद हो जाएंगे। अब नेक्स्ट है सांप्रदायिक दंगे और उनका इलाज। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद अंग्रेज़ों ने सांप्रदायिक दंगों का खूब प्रचार किया, जिसके कारण कई जगह हिंदू मुस्लिम दंगे हुए। इस पर भी क्रांतिकारी दल यानी Bhagat Singh और उनके साथियों ने अपने विचारों को प्रकट किया। वे कहते हैं, भारतवर्ष की दशा इस समय बड़ी दयनीय है। एक धर्म के अनुयायी दूसरे धर्म के अनुयायियों के जानी दुश्मन बने हैं। अब तो एक धर्म का होना ही दूसरे धर्म के लिए कट्टर शत्रु होना है। Bhagat Singh कहते हैं, इन धर्मों ने हिंदुस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है। इन दंगों ने संसार की नज़र में भारत को बदनाम कर दिया है। इस तरह से धर्म हमेशा हमारी प्रगति में रोड़ा बनता आया है। तो चलिए नेक्स्ट चैप्टर पर चलते हैं। नेक्स्ट है असेंबली हॉल में फेंका गया पर्चा। 8 अप्रैल 1929 को असेंबली में बम फेंकने के बाद Bhagat Singh और बटुकेश्वर दत्त ने एक पर्चा बांटा, जिसमें उन्होंने आज़ादी की मांग की और शोषण को ख़त्म करने के लिए भी कहा। अब बात करते हैं बम कांड पर सेशन कोर्ट में बयान। असेंबली में बम फेंकने के बाद 6 जून 1929 को Bhagat Singh ने और बटुकेश्वर दत्त ने असेंबली में ये ऐतिहासिक बयान दिया। इस पर Bhagat Singh ने कहा, हमारे पास पिस्तौल बरामद की गई, ये एक झूठ है। हमने जब खुद को पुलिस के हवाले कर दिया तो हमारे पास कोई पिस्तौल नहीं थी। ये विद्रोह किसी व्यक्ति विशेष के खिलाफ नहीं बल्कि पूरे शासन व्यवस्था के विरुद्ध है। Bhagat Singh के हिसाब से ये काम उन्होंने मजदूरों की तरफ से प्रतिरोध दिखाने के लिए किया था। इन सब के बाद Bhagat Singh जेल में थे। जेल में Bhagat Singh ने पिताजी के नाम एक पत्र लिखा। 30 सितंबर 1930 को Bhagat Singh के पिता सरदार किशन सिंह ने ट्रिब्यूनल में अर्जी दे करके बचाव पेश करने के लिए एक मौके की मांग की, जो बात Bhagat Singh को पसंद नहीं आई, इसीलिए Bhagat Singh ने अपने पिताजी के नाम पत्र लिखकर इस बात को जाहिर करने की कोशिश की। Bhagat Singh ने उनके पिता का बचाव बिल्कुल नापसंद कर दिया था। Bhagat Singh कहते हैं, मैं आपसे, आपके मित्रों और मेरे मुकदमे में दिलचस्पी लेने वालों से यह कहना चाहता हूँ कि मैं आपके इस कदम को नापसंद करता हूँ। मैं आज भी अदालत में अपना बचाव प्रस्तुत करने के पक्ष में नहीं हूँ। इस तरह से Bhagat Singh ने अपनी नापसंदगी जाहिर। अब है mai nastik kyu hu, इस पर मैंने पूरी एक वीडियो बना रखी है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप इसको ज़रूर देख लीजिएगा। अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट है हमें गोली से उड़ाया जाए। Bhagat Singh और उनके साथी कहते हैं, जहाँ तक हमारे भाग्य का संबंध है, हम आपसे यह कहना चाहते हैं कि हमें फांसी पर लटकाने का निर्णय ले लिया गया है। आप ऐसा करेंगे ही क्योंकि आपके हाथों में शक्ति है और आपको ये अधिकार भी प्राप्त है। हम आपसे मांग करते हैं कि हमारे प्रति युद्ध बंदियों जैसा ही व्यवहार किया जाए और हमें फांसी देने की बजाय गोलियों से उड़ा दिया जाए। इस तरह से Bhagat Singh ने और उनके साथियों ने ये अर्जी डाली, लेकिन अंग्रेज़ों ने इसको नहीं माना और उन्हें फांसी दे दी गई। तो कुछ ऐसे थे हमारे Bhagat Singh जिनको हम लोग आज भी पूरे दिल से याद करते हैं। और भी बुक्स रिलेटेड वीडियोस के लिए, बुक समरीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.